हे गाइस, देखिए गवर्नमेंट की तरफ से एक बहुत अच्छी खबर है जिसके वजह से एक 85 रुपीज़ के स्टॉक में आपको बड़ा धमाका देखने को मिल सकता है। हालांकि नाइन टेन को ही, समझ रहे हो ना, नाइन टेन को ही स्टॉक में लगभग फाइव टू टेन परसेंट का जंप लग जाता है। हालांकि ये अपर सर्किट वाला स्टॉक नहीं है, लेकिन मार्केट ओपन होने से पहले ही जंप लग जाता है। सोच लीजिए, कभी-कभी तो ट्वेल्व परसेंट या फिफ्टीन परसेंट का भी जंप लग जाता है, सही है। और मार्केट ओपन होता है कितने में, तो नाइन फिफ्टीन के आसपास, है कि नहीं है, नाइन फिफ्टीन। तो मार्केट ओपन होने से ही पहले ये स्टॉक दम, आ, बहुत बड़ा जो जंप देखने को मिलता है। इससे ये पता चलता है कि कुछ बड़ा होने वाला है। और भाई गवर्नमेंट क्या ऐसा काम कर रही है जिसकी वजह से पूरे हफ्ते ये स्टॉक आपको प्रॉफिट दे सकता है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, मेरा एक और न्यू यूट्यूब चैनल है, अगर आप उसको सब्सक्राइब करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको दिया गया है। ये कौन सी खबर है मैं आपको बता देना चाहता हूँ। गवर्नमेंट में इन्वाइट ई ओ एल एस या ई एल एस भी इसको आप बोल सकते हो, सही है, for shipping corporation sale this week. ये एक अमेरिकन कंपनी दिखा रही है, सही है भाई। तो इस कंपनी को इतना तो है कि गवर्नमेंट सेल करनी चाहती है, वो भी पूरी तरीके से, सही है। और इस खबर की वजह से लास्ट वीक में जो ये स्टॉक फिफ्टी रुपीज़ का था भाई एटी फाइव रुपीज़ के आसपास हो चुका। सोच सकते हो फिफ्टी रुपीज़ एटी फाइव मतलब मान लेते हैं अप्रॉक्सीमेटली नाइन्टी, मतलब डबल डबल होने की तागार पर ये स्टॉक आ चुका है। तो ये रहा जो ई एल्स जो गवर्नमेंट बेच रही है उसकी हिस्सेदारी जो यहाँ पर बताया जा रहा था, ई एल स्टॉक प्राइस अगर आप देखो तो लगभग 4.47 के आसपास चल रहा है भाई, ये डॉलर में होगा, सही है, ये क्योंकि नैस्डैक को देखने में लग रहा है कि नहीं है। तो ये बाहर है, अमेरिकन कंपनी को आपको देखने में मिल सकता है। तो इसका शेयर का प्राइस काफ़ी छोटा है। हमारा शिपिंग कॉरपोरेशन अगर डॉलर में देखें तो भाई एक डॉलर है कि नहीं, मतलब ये लगभग आपको फोर फाइव डॉलर के आसपास दिख रहा था, ये थोड़ा ज़्यादा महंगा है शिपिंग कॉरपोरेशन से। तो यहाँ पर आपको साफ साफ बताया जा रहा द गवर्नमेंट इज़ प्लानिंग, यहाँ खुद ही देख सकते हैं, government is planning to sell its entire, मतलब जितना भी है उतना 63.75% stake in shipping corporation along with transfer of management control. इससे ये पता चलता है कि भाई गवर्नमेंट कोई बड़ा एक्शन लेने वाली है। देखिए गवर्नमेंट क्या कर रही है, सभी चीज़ों को प्राइवेटाइज कर रही है। इससे क्या होगा कि काम करने का एफिशिएंसी बढ़ जाएगा, इकोनॉमिक में मजबूती बढ़ जाएगी, इंफ्रास्ट्रक्चर आपको बिल्ट, मतलब बहुत अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा। अभी देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूँ, रेलवे रेलवे में बहुत सारे ऐसी सुविधाएं हैं जो लोगों को नहीं मिल पा रही है, सही तरीके से नहीं मिल पा रही है। जैसे ये प्राइवेटाइज हो जाएगा ना, प्राइवेटाइजेशन वाले एक तरीके से मैनेज करते हैं ना किसी भी बिजनेस को जो स्टैंडर्ड लगता है। सोच लीजिए, मैं आपको बोलूँगा, एक मान लेते हैं कि आ, अब बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि भाई रेलवे को जो है अगर दे दिया जाएगा अंबानी अडानी को तो ये गवर्नमेंट क्या कर रही है, देश बेच रही है। मैं आपको बता देना चाहता हूँ गवर्नमेंट आपको सही रास्ते पे लेके जा रही है, सही है। कभी गवर्नमेंट के विरुद्ध नहीं जाना चाहिए, क्योंकि मैं आपको बता देना चाहता हूँ गवर्नमेंट में और प्राइवेटाइजेशन में क्या अंतर है। गवर्नमेंट स्कूल आपने देखा होगा ना, गवर्नमेंट स्कूल आपने देखा होगा, सही ना, और एक प्राइवेट स्कूल आपने देखा होगा, क्या अंतर है, क्या अंतर है? प्राइवेट स्कूल से देखोगे, प्राइवेट स्कूल में ज़्यादातर लोग सही तरीके से पढ़ पाते हैं, और भाई गवर्नमेंट स्कूल देखोगे कितने मतलब गांव वाले एरिया में देखोगे, विलेज टाइप में देखोगे कि अभी भी वो वैसे ही है, उनको सही तरीके से एजुकेशन नहीं मिल पाता, जिसके वजह से उनके आने वाले पचास पीढ़ी को भी मरना पड़ता है। तो आप क्या चाहते हो, मरना है या जीना है? जीना है तो भाई गवर्नमेंट जो कर रही है उनको फॉलो करना चाहिए हमें, समझ रहे हो ना, वो भी पूरी प्रेस्टीज के साथ। तो गवर्नमेंट अगर प्राइवेटाइज कर देगी तो रेलवे का जो एफिशिएंसी है बढ़ जाएगा, प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ जाएगा। भाई ऑन टाइम आप जाओगे, आपको नहीं पता, आप, आपको लग रहा है कि गवर्नमेंट रेलवे देश बेच रहा है, भाई रेलवे आज समझ रहे हो ना, अगर ट्वेंटी दिसंबर को कोई रेलवे निकलती है ना, आज, आज ही आना, लेकिन आती है ट्वेंटी वन दिसंबर को, इतना लेट आती है, कभी कभी अगले साल आ जाती है रेलवे। तो भाई स्टूडेंट जिसको एग्ज़ाम देना है, स्टूडेंट जिसको एग्ज़ाम देना है, ये क्या करेगा, क्या करेगा? तो भाई अगर ऑन टाइम रहोगे तो सभी लोगों को बेनिफिट देखने को मिलेगा। सबसे ज़्यादा विलेज एरिया में देखोगे जो स्टूडेंट है वो क्या करते हैं, एग्ज़ाम देने के लिए रेलवे से ही जाते हैं, समझ रहे हो ना। तो वो क्या करते हैं कि अगर कल मॉर्निंग में है और मान लीजिए आफ्टरनून में एग्ज़ाम है, तो वो क्या करते हैं, येस्टरडे, समझ रहे हो ना, येस्टरडे इवनिंग को ही वो ट्रेन पकड़ लेते हैं या आफ्टरनून को, इसलिए क्योंकि भाई उनको पता है रेलवे लेट होगा, तो उनकी क्या होता है पढ़ाई में और तकलीफ़ें भी बढ़ जाती है, खर्च एक्सपेंसेस भी बढ़ जाता है। तो अगर प्राइवेटाइजेशन होगा, टाइम पे चलना स्टार्ट हो जाएगा, तो लोग भी सुबह निकलेंगे एग्जाम देने के लिए, दोपहर को अपने डेस्टिनेशन पे पहुंच जाएंगे, तो वो क्या होगा कि घर में पढ़ाई भी कर लेगा, एक्सपेंसेस भी बच जाएगा और ज़्यादा परेशानी भी नहीं होगा, समझ रहे हो ना। मैं आपको इतना ही एग्जाम्पल बोल रहा हूँ। गवर्नमेंट अगर, अगर आपको सही नहीं लगा जो एग्जाम्पल मैंने आपको दिया गवर्नमेंट स्कूल, तो मैं आपको बोल रहा हूँ भाई स्कूल को छोड़ दो, हॉस्पिटलिटी पे ही आ जाओ। जो चीज़ पे जाओगे मैं बोल दूंगा गवर्नमेंट में थोड़ी बहुत क्या होती है कि खींचाता नहीं होती, भाई गवर्नमेंट वाले सोच लेते हैं अरे भाई नौकरी लग गई ना, आराम से खाओ बैठो। लेकिन जो प्राइवेट, जो प्राइवेट जॉब करते हैं ना, उनकी हाथ पाँव खींच खींच के काम करवाई जाती है, जिससे उनको क्या होता है कि सही तरीके से वैल्यू पता चलता है मेहनत का। तो इसी तरीके से क्या कर रही है शिपिंग कॉरपोरेशन को जो है गवर्नमेंट हटा रही है। इसके लिए ये क्या है कि ये हमारे लिए बहुत अच्छी खबर है कि भाई देखो कंपनी तो चलेगी ना, अब किसी के भी हाथ में रहे, किसी के भी हाथ में रहे कंपनी चलेगी भाई, शिपिंग कॉरपोरेशन अच्छा खासा प्रॉफिट देना चाहिए, और कुछ चाहिए हमें, कुछ भी नहीं चाहिए, या तो गवर्नमेंट के हाथ में हो या तो किसी और के हाथ में, हमें तो प्रॉफिट से लेना देना है कि नहीं। अब जितना मेहनत करोगे उतना ही आपको कमाओगे, और ये आपसे कोई नहीं छीन सकता, आपका हक कोई नहीं छीन सकता, क्योंकि ऊपर वाला सबके साथ है। तो यहाँ पर आपको साफ साफ बताया गया है the government is likely to invite bid for privatising, सही है, privatising shipping corporation of India this week and buyer will have time till mid February to submit else and official shade, सही है। तो हमें इस बात को ध्यान रखना चाहिए कि ये प्राइवेटाइजेशन होने वाला है और ये लगभग इसी वीक में ये कंफर्म हो जाएगा। उसके बाद जो हो सकता है फरवरी के आसपास पूरी तरीके से ये हो जाएगा, सेटल हो जाएगा, मतलब फरवरी आते आते भी हमें बड़ा प्रॉफिट देखने को मिलेगा, सही है। अभी मैं आपको बोलता हूँ रेलवे का जो मैंने आपको एग्जांपल दिया, अगर ये प्राइवेटाइज बन जाएगी ना तो ये रेलवे नहीं रहेगी भाई, ये हवाई जहाज़ बन जाएगी। लोग जब टाइम पे जाने लगेंगे, आने लगेंगे, अपने डेस्टिनेशन पे पहुँचने लगेंगे ना, तो उनको पता चलेगा कि भाई रेलवे नहीं रही, अब ये हवाई जहाज़ बन चुकी है। तो किसी भी चीज़ को सही टाइम पे किया जाए तो बहुत ज़्यादा वैल्यूअल वैल्यूएबल होता है। या पचास साल की उम्र में अगर टेंथ क्लास का एग्जाम दे रहे हो तो क्या वैल्यू है उसका, कुछ वैल्यू नहीं है। तो सही टाइम पे सही काम होना ज़रूरी है। और यहाँ पर जो आपको बताया जा रहा है कि जो अप्रूवल वगैरह स्ट्रेटेजिक जो भी हुआ था, डाइवेस्टमेंट हुआ था शिपिंग कॉरपोरेशन का, ये थोड़ा सा डिले हो चुका था। ये डिले क्यों हुआ था भाई? बिकॉज ऑफ पैंडमिक के कारण जो है ये डिले हो चुका था, नहीं तो यहाँ पर आपको पहले ही तेज़ी देखने को मिल जाती। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि इसकी खबर कब आई है तो लगभग छः घंटे पहले, सेवन आवर अगो आपको बताया जा रहा, मतलब इसका जो इम्पैक्ट है वो टुमारो ही देखने को मिलेगा, क्योंकि आज तो मार्केट क्लोज है, आज ही खबर आई है, मतलब आज अगर मार्केट ओपन होता तो कुछ देखने को मिल सकता था, लेकिन आज तो क्लोज है, लेकिन इसका इम्पैक्ट आपको नेक्स्ट क्या है वर्किंग डे में आपको देखने को मिलेगा, सही है, वर्किंग डे में देखने को मिलेगा टुमारो। तो ये जो खबर आपको आ रही है ये एक अच्छी खबर है। और मैं आपको बोलना चाहता हूँ शिपिंग कॉरपोरेशन को बेचने के लिए गवर्नमेंट को केवल एक उंगली हिलाने की ज़रूरत है, समझ लो ना। ये बोल रहे हैं कि हाँ किसी को लेना है तो हज़ारों लोग आ जाएंगे लेकिन लेने के लिए, लेकिन जो बी पी सी एल है, एच पी सी एल है, इसको लेने के लिए लोग नहीं आ रहे हैं, नहीं आ रहे, जिसके वजह से लोगों को नुकसान उठाना पड़ रहा है, तकलीफ बढ़ जाएगी और फिर उसके वजह से थोड़ा बहुत प्रॉब्लम भी देखने को मिल जाएगा शेयर का प्राइस में भी, सही है। तो ये क्या है कि ये बिजनेस नहीं चलने वाली, इसलिए कोई खरीदने वाला नहीं है, लेकिन ये क्या है, ये जो बिजनेस है ये चलने वाली है, सही है। इस वजह से मार्केट ओपन होते ही धड़ाक से सर्किट, समझ रहे हो ना। जब ये स्टॉक लगभग 35 के आसपास था तो मुझे याद था, मैंने बोला था, और उसके बाद ये लगभग सेवेंटी टू रुपीज़ हो चुका था। देखिए मैं वन या टू रुपीज़ में नहीं बोलता, अगर मैं मार्केट में सही से काम कर रहा हूँ तो। सेवेंटी टू रुपीज़ होने के बाद ये वापस स्टॉक आ चुका था फोर्टी रुपीज़ के आसपास, सही है। फिर भी हार नहीं माना मैंने, सही है। और पहले भी मैंने दो चार दिन पहले भी आपको वीडियो बना के बताया कि भाई सरकार इसमें बहुत बड़ी खेल खेलने वाली है, तो कर लो। और देखिए कभी कभी तो मार्केट ओपन होता है बस नाइन फिफ्टीन धड़ाक से सर्किट, हाथ में आने वाली चीज़ नहीं होती है, सही है। और अगर आप देखोगे मार्केट बंद होते होते यहाँ पर आपको सर्किट लगते हुए दिखाई दिया। फाइव डेज़ में देखोगे तो ये सर्किट है फाइव परसेंट का, ये सर्किट है इसका पीछे वाला। वन मंथ में भी देखोगे तो ये देख लीजिए, ये ये सर्किट है, सही है, सर्किट है। थोड़ा बहुत गिरावट भी देखने को मिलता है, तो मैं आपको बोलूँगा डरने वाली बात नहीं है, ऐसे स्टॉक पर ध्यान रखो, पैसा बना के देगा फरवरी के आसपास, सही है। फरवरी के आसपास फिर जो करने का मन है आप आराम से कर सकते हो। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो, अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो तो अलाइस ब्लू में अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। भाई इंडिया का बेस्ट ब्रोकरेज हाउसेस आपको बताया जा रहा। और जब भी कोई डीमेट अकाउंट ओपन करता है आप स्टॉक जीरोधा, एंजल, अलाइस ब्लू में, तो उसको पता नहीं चल पाता कि कौन सा बेस्ट होगा और कम पैसे में मार्जिन यूज़ करके कहाँ पर हम ज़्यादा प्रॉफिट निकाल सकते हैं और बड़ा प्रॉफिट। तो सबसे पहले हम अपस्टॉक की हाल चाल देखेंगे तो ये आपको नॉर्मल ऑर्डर में काफ़ी अच्छा प्रोवाइड करता है। बाकी इंट्राडे, कवर, ब्रेकेड ऑर्डर में लोगों को बहुत ज़्यादा निराश करता है, जिसकी वजह से इसका जो रेटिंग है वो। अब जीरोधा एंजल की बारी आ जाती है तो ये आपको देख लीजिए नॉर्मल और इंटरडे में काफ़ी अच्छा प्रोवाइड करता है। बाकी कवर ऑर्डर, ब्रेकेड ऑर्डर सही नहीं है, जिसकी वजह से इस, इसका जो रेटिंग है एक का लो है, एक का एवरेज है। अब अलाइस ब्लू का यहाँ पर देख लोगे तो यहाँ इसके पास दो ऑप्शन है भाई, दो ऑफर है, जो लेना चाहते हो आप आराम से ले सकते हो। एक का गुड है, दूसरा का वेरी गुड है, तो यहाँ पर आपको ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा। ये नंबर्स चेंज होते रहते हैं सभी के हिसाब से, लेकिन ये जो रेटिंग है वो सेम होता है, सही है। और अगर आपको नीचे दिए गए हुए डिस्क्रिप्शन में लिंक से कोई अगर तकलीफ होती है डीमेट अकाउंट ओपन होने में, तो इस नंबर पर आप कॉल, व्हाट्सअप, एस कर सकते हो। और डीमेट अकाउंट ओपन होने के बाद इस नंबर पर जो है आपको टेलीग्राम चैनल में ऐड कर दिया जाता है। अगर आपने डीमेट अकाउंट ओपन किया है तो ही वहाँ पर आपसे आईडी मांगा जाएगा, वो आपको टेलीग्राम चैनल में ऐड कर देंगे, सही है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कोई भी तकलीफ हो डीमेट अकाउंट ओपन करने में, डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं हो रहा, प्रोसेस नहीं हो पा रहा या कुछ भी नहीं हो पा रहा, तो आप यहाँ पर कॉल करो, सुबह हो या शाम, नॉर्मल नॉर्मल एसएमएस कर सकते हो, टेक्स्ट एसएमएस कर सकते हो, व्हाट्सअप एसएमएस कर सकते हो, कॉल्स वगैरह कर सकते हो। इस नंबर पे आपको ट्वेंटी फोर आवर्स जो है सपोर्ट दिया जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अगर आप जाके अपना डीमेट अकाउंट ओपन करते हैं तो ही ये सारी सुविधा आपको मिल पाएगी।